Hello friends, how are you? GK 2020 YouTube channel की NCERT वीडियो सीरीज में आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है। पिछले पंद्रह दिनों से हमने अंतर्राष्ट्रीय संगठन से जुड़े वीडियो बनाने की एक मुहिम चला रखी है। इसी मुहिम को आज हम कंटिन्यू करने जा रहे हैं, यानी कि आज एक और नए अंतर्राष्ट्रीय संगठन की बात इस वीडियो में हम करने वाले हैं। आप सोचते होंगे कि सर आज कौन से ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात करने वाले हैं, तो आज का हमारा टॉपिक है OECD. OECD का पूरा नाम क्या होता है? Organisation for Economic Co-operation and Development. Hindi में कहे तो आर्थिक सहयोग और विकास संगठन की बात इस वीडियो में हम करने वाले हैं। और आप क्लास वन टू की एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो अंतरराष्ट्रीय संगठन से जुड़े हुए बहुत से क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछ लिए जाते हैं। और दोस्तों हमारे जो पिछले पार्ट थे वो अभी तक आपने नहीं देखे हैं तो वो भी देख लीजिएगा, क्योंकि आने वाले एग्जामिनेशन में ये ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े हुए कोई भी क्वेश्चन पूछ लिए गए तो इस वीडियो से बाहर नहीं होगा। ओके, यह मैं दावे के साथ कह सकता हूं और यह मेरा वादा भी है। ओके, तो इस वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिए। लास्ट में कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। आज का हमारा टॉपिक है आर्थिक सहयोग और विकास संगठन। तो आर्थिक सहयोग और विकास संगठन यानी कि OECD की स्थापना कब हुई? OECD की स्थापना 1948 में OEEC के रूप में हुई। क्या दोस्तों, OEEC के रूप में 1948 में OECD की स्थापना हुई, लेकिन यह नाम परिवर्तित कब किया गया? 1960 में। 1960 की तारीख थी 14 दिसंबर 1960, लेकिन बहुत से सोर्सेस ऐसे हैं जहां पर 1961 का जिक्र किया गया है। ओके, इसलिए आप करेक्शन कर लीजिएगा, कहीं पर 1960 का जिक्र किया गया है, कहीं पर 1961 का। तो OECD नामकरण किया गया 1960 में। देखो 1960 में OECD के रूप में पुनर्संगठित किया गया। पहले नाम क्या था? OEEC। लेकिन OEEC का पूरा नाम क्या होता है वो भी तो एक क्वेश्चन उठना चाहिए। तो OEEC का पूरा नाम Organisation for European Economic Cooperation है। क्या दोस्तों, Organisation for European Economic Cooperation यह पहले नाम था, लेकिन वर्तमान में नाम है OECD. और दोस्तों यह किस प्रकार का संगठन है? यह एक अंतर सरकारी संगठन है। क्या दोस्तों, OECD एक अंतर सरकारी संगठन है और इसका हेडक्वार्टर कहां पर स्थित है? फ्रांस की कैपिटल पेरिस में OECD का हेडक्वार्टर। एक बार फुल फॉर्म यहां फिर से पढ़ लीजिए, Organisation for Economic Cooperation and Development OECD का पूरा नाम।
और वर्तमान में OECD के सदस्य कंट्री कितने हैं? 38 देश है। और दोस्तों OECD की आधिकारिक भाषाएं यानी कि ऑफिशियल लैंग्वेज दो है, इंग्लिश और फ्रांसीसी। और वर्तमान में OECD के महासचिव कौन है? तो इमेज में आप देख सकते हैं ऑस्ट्रेलिया के पूर्व वित्त मंत्री रह चुके हैं माथियास कॉर्मन। क्या? माथियास कॉर्मन वर्तमान OECD के महासचिव है। जो भी इंफॉर्मेशन मैंने आपको बताई वो बेसिक इंफॉर्मेशन थी। एक बार फिर से देख लीजिए। स्थापना 1948 में OEEC के रूप में, 1960 या 61 में OECD के रूप में पुनर्संगठित किया गया, जिसका ऑफिशियल लोगो इमेज में आप देख सकते हैं। पहले नाम था OEEC, तो OEEC का पूरा नाम organisation for European economic cooperation. किस प्रकार का संगठन है? एक अंतर सरकारी संगठन है। हेडक्वार्टर कहां पर स्थित है? फ्रांस की कैपिटल पेरिस में। वर्तमान में सदस्य कंट्री कितने हैं? 38। आधिकारिक भाषा ये दो है, इंग्लिश और फ्रांसीसी। और वर्तमान में OECD के महासचिव कौन है? Mathias Cormann. Mathias Cormann image में आप देख सकते हैं वो कौन है? ऑस्ट्रेलिया के पूर्व वित्त मंत्री है। चलिए अब इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। OECD के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और उपर्युक्त में से कौन सा कथन सही है वो पता करें। तीनों स्टेटमेंट को ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। चलो पढ़ो। OECD का पूर्ण स्वरूप organisation for economic cooperation and development है, तो यह फुल फॉर्म बिल्कुल यहां सही लिखा गया है। इस संगठन के महासचिव माथियास कॉर्मन है। तो दोस्तों वर्तमान में OECD के महासचिव कौन है? ऑस्ट्रेलिया के पूर्व वित्त मंत्री माथियास कॉर्मन है, तो यह कथन भी बिल्कुल सही। और इस संगठन का मुख्यालय कहां पर स्थित है? फ्रांस की कैपिटल पेरिस में स्थित है, तो यह कथन भी बिल्कुल सही हो गया। तो हमारा आंसर बन जाता है ऑप्शन डी। वेल डन, आपने भी बिल्कुल सही गेस किया। 1 2 3, तीनों सेंटेंस बिल्कुल सही है। और दोस्तों वर्तमान एक क्रेज है, यानी कि वर्तमान में एक ट्रेंड चला है कि क्लास 1 2 के एग्जामिनेशन में ऐसे सेंटेंस वाले क्वेश्चन बहुत पूछ लिए जाते हैं। इसीलिए मैंने तय किया कि आपको भी मैं ऐसी ही प्रैक्टिस करवाऊं ताकि आपकी आने वाले एग्जामिनेशन में आपको कोई दिक्कत ना हो। ओके, और हमारा यह तरीका आपको अच्छा लगता है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और आपके दोस्तों को इस वीडियो के लिंक शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए आगे बात करें तो आर्थिक सहयोग और विकास संगठन यानी कि organisation for economic cooperation and development यानी कि OECD 38 सदस्य देशों का एक अंतर सरकारी आर्थिक संगठन है। क्या दोस्तों OECD 38 सदस्य देशों का एक अंतर सरकारी आर्थिक संगठन है जिसकी स्थापना 1960 में, कहीं पर मैंने आपको बताया कि बहुत से सोर्सेस ऐसे हैं जहां पर जिक्र किया गया है 1961 का, लेकिन मैंने आपको तारीख भी बता दी।
14 दिसंबर 1960 को नामकरण चेंज किया गया, यानी कि जो OEEC नाम था वो बदलकर कर दिया गया OECD। तो स्थापना 1960 में आर्थिक प्रगति और विश्व व्यापार को प्रोत्साहित करने हेतु की गई थी। दोस्तों किस उद्देश्य से OECD की स्थापना की गई? आर्थिक प्रगति और विश्व व्यापार को प्रोत्साहित करने हेतु OECD की स्थापना की गई। आगे बात करें तो दोस्तों अधिकांश OECD सदस्य उच्च आय वर्ग अर्थव्यवस्था है। क्या दोस्तों अधिकांश देश ऐसे हैं जिसकी जो आय है वो उच्च है, यानी कि उसकी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है वो काफी हाई है, जिसकी मानव विकास सूचकांक यानी कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स बहुत उच्च है और विकसित देशों के रूप में माना जाता है। क्या दोस्तों बहुत से कंट्री OECD के सदस्य कंट्री है, लेकिन कैसे देश है जिसकी अर्थव्यवस्था विकसित है। और OECD एक आधिकारिक संयुक्त राष्ट्र प्रेक्षक भी है। क्या OECD एक आधिकारिक संयुक्त राष्ट्र प्रेक्षक भी है? एक बार फिर से पढ़ लेते हैं कि अधिकांश OECD सदस्य उच्च आय वर्ग अर्थव्यवस्था ये है जिनकी मानव विकास सूचकांक यानी कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स बहुत उच्च है और विकसित देशों के रूप में माना जाता है यह संगठन। OECD एक आधिकारिक संयुक्त राष्ट्र प्रेक्षक भी है। OECD के मुख्यालय फ्रांस की कैपिटल पेरिस में है और OECD को सदस्य देशों से प्राप्त योगदान द्वारा वित्त पोषित किया जाता है। याद रखना, OECD को किसके द्वारा वित्त पोषित किया जाता है? OECD को सदस्य देशों से प्राप्त योगदान द्वारा वित्त पोषित किया जाता है। और 2019 में इसका कुल बजट कितना था? 386 लाख यूरो था। यहां से एक बार फिर से पढ़ लो कि अधिकांश OECD सदस्य उच्च आय वर्ग अर्थव्यवस्था ये है जिनकी मानव विकास सूचकांक बहुत उच्च है और विकसित देशों के रूप में माना जाता है यह संगठन। OECD एक आधिकारिक संयुक्त राष्ट्र प्रेक्षक भी है। OECD का मुख्यालय फ्रांस की कैपिटल पेरिस शहर में स्थित है और OECD को सदस्य देशों से प्राप्त योगदान द्वारा वित्त पोषित किया जाता है। और 2019 में इसका कुल बजट कितना था? 386 लाख यूरो था। चलिए अब इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। OECD के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तीन कथन दिए हैं और कौन सा कथन सही है वो गैस करें। चलो पढ़ो मेरे साथ साथ। अधिकांश OECD सदस्य निम्न आय वर्ग अर्थव्यवस्था है, निम्न नहीं बल्कि उच्च आय वर्ग अर्थव्यवस्था है। तो पहला सेंटेंस गलत हो गया।
OECD एक आधिकारिक संयुक्त राष्ट्र प्रेक्षक है, तो यह कथन बिल्कुल सही। वर्तमान में अट्ठावन सदस्य देशों का एक अंतर सरकारी आर्थिक संगठन है यह OECD, तो यहां पर भी गलत, क्योंकि अट्ठावन सदस्य देशों का एक अंतर सरकारी आर्थिक संगठन नहीं है, सिर्फ अड़तीस देशों का। कितना? अड़तीस सदस्य देशों का एक अंतर सरकारी आर्थिक संगठन है, तो यह कथन गलत हो गया। और हमें पूछा गया है कौन सा कथन सही है, तो दोस्तों यहां मैंने कौन सा कथन सही नहीं है ऐसा लिखना चाहिए था, तो आंसर बनता एक और तीन नंबर का सेंटेंस सही नहीं है, लेकिन यहां ऑप्शन गलत साबित हो गए। ओके, एक बार फिर से करेक्शन कर लेते हैं। और अब आपको यहां नहीं शब्द लगाकर इस क्वेश्चन का आंसर देना है। क्या नहीं शब्द, कौन सा कथन सही नहीं है? चलो पढ़ो। अधिकांश OECD सदस्य निम्न आय वर्ग अर्थव्यवस्था है, पहला सेंटेंस गलत। OECD एक आधिकारिक संयुक्त राष्ट्र प्रेक्षक है, तो यह कथन सही। और अट्ठावन सदस्य देशों का एक अंतर सरकारी आर्थिक संगठन है, तो यह कथन भी गलत। और हमें उपर्युक्त में से कौन सा कथन सही नहीं है वो ढूंढना है, तो आंसर बन जाता ऑप्शन सी। आगे बात करें तो आर्थिक सहयोग और विकास संगठन यानी कि organisation for economic cooperation and development 16 दिसंबर 1960 को 20 देशों द्वारा मूल रूप से आर्थिक सहयोग और विकास संगठन के कन्वेंशन पर हस्ताक्षर करने के बाद से 18 अन्य देश इस संगठन की सदस्यता ग्रहण कर चुके हैं। यानी कि जब OECD का गठन किया गया तब स्थापक सदस्य देशों की संख्या थी 20, बाद में 18 और देश जुड़ गए और वर्तमान में कितने मेंबर हो गए 38, और वर्तमान में इसके सदस्य देशों की कुल संख्या 38 है। एक बार फिर से देख लो, OECD 16 दिसंबर 1960 को 20 देशों द्वारा मूल रूप से आर्थिक सहयोग और विकास संगठन के कन्वेंशन पर हस्ताक्षर करने के बाद से 18 अन्य देश इस संगठन की सदस्यता ग्रहण कर चुके हैं और वर्तमान में इसके सदस्य देशों की कुल संख्या 38 है। दुनिया भर में लोगों के आर्थिक और सामाजिक कल्याण में सुधार लाने वाली नीतियों को वैश्विक स्तर पर बढ़ावा देना OECD का प्रमुख उद्देश्य है। याद रखना, OECD का प्रमुख उद्देश्य क्या है? दुनिया भर में लोगों के आर्थिक और सामाजिक कल्याण में सुधार लाने वाली नीतियों को वैश्विक स्तर पर बढ़ावा देना, यह OECD का प्रमुख उद्देश्य। और इसके सदस्य देश इस प्रकार है, यानी कि जो 38 देशों का मैंने जिक्र किया कि OECD के सदस्य कंट्री कितने हैं, 38। तो यहां मैंने आपके सामने लिस्ट रखी है, एक बार सिर्फ पढ़ लेते हैं। हमें याद रख लेना है कि OECD का मेंबर हमारा भारत देश है या नहीं, तो याद रखना भारत इसका सदस्य नहीं है। क्या OECD का मेंबर हमारा भारत देश नहीं है? कौन कौन से देश है देखो, Australia, ऑस्ट्री, Austria, Belgium, Canada, Chile, check गणराज्य, Denmark, Estonia, Finland, France, Germany, Greece, Hungary, Iceland, Ireland, Israel, Italy, Japan, दक्षिण Korea, Luxembourg, Latvia, Lithuania, Mexico, Netherland, New Zealand, Norway, Poland, पुर्तगाल, स्लोवाक गणराज्य, स्लोवेनिया, स्पेन, स्वीडन, स्विट्जरलैंड, तुर्की, यूनाइटेड किंगडम और संयुक्त राज्य अमेरिका। लेकिन भारत OECD का सदस्य नहीं है, यानी कि जो विकसित अर्थव्यवस्था ये है, ऐसे देश OECD के मेंबर है। एक बार फिर से पढ़ लेते हैं, सिर्फ इंफॉर्मेशन के लिए, ओके। इसके सदस्य देश इस प्रकार है: Australia, Austria, Belgium, Canada, Chile, check गणराज्य, Denmark, Estonia, Finland, France, Germany, Greece, Hungary, Iceland, Ireland, Israel, Italy, Japan, दक्षिण Korea, Luxembourg, Latvia, Lithuania, Mexico, Netherland, New Zealand, Norway, Poland, पुर्तगाल, स्लोवाक गणराज्य, स्लोवेनिया, स्पेन, स्वीडन, स्विट्जरलैंड, तुर्की, यूनाइटेड किंगडम और संयुक्त राज्य अमेरिका। यानी कि 38 कंट्री है। लेकिन यह पूरी लिस्ट मैंने दो बार पढ़ी, आपने काउंट किया कि कितने सदस्य कंट्री हुए ये? नहीं किया तो चलिए वीडियो को पॉज करें और यदि 38 नहीं है तो बाद में OECD में कौन-कौन से देश जुड़े वो जो बाकी है वो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। OECD के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और उपर्युक्त में से कौन सा कथन सही नहीं है वो पता लगाना है। ये क्या, कौन सा कथन सही नहीं है वो पता लगाना है। चलो पढ़ो। भारत OECD का सदस्य है, सही या गलत? गलत, okay. Greece, Hungary, Iceland OECD के सदस्य नहीं है, तो मैंने आपको बताया ग्रीस, हंगरी, आइसलैंड OECD के सदस्य है। और हमें यहां कहा, देखो ग्रीस, हंगरी, आइसलैंड OECD के सदस्य कंट्री है और यहां कहा गया है सदस्य नहीं है, तो यह सेंटेंस गलत हो गया। वर्तमान में इसके सदस्य देशों की कुल संख्या 38 है, तो यह कथन बिल्कुल सही हो गया, क्योंकि वर्तमान में OECD के सदस्य देशों की संख्या है 38 और हमें पूछा गया है उपर्युक्त में से कौन सा कथन सही नहीं है, तो एक और दो नंबर का सेंटेंस सही नहीं है, तो आंसर बन जाता है ऑप्शन ए, वेल डन। और दोस्तों आपका 100% ध्यान यहां स्क्रीन पर है और यह मुझे बताते हुए खुशी हो रही है कि आपने जो भी आंसर गेस किया वो बिल्कुल सही था। वेल डन, आप बिल्कुल सही प्ले यानी कि सही गेम खेल रहे हैं, क्योंकि आपको क्लास वन टू ऑफिसर बनना है और मेरी जिम्मेवारी है कि मैं आपको उस हद तक प्रिपेयर करो, उस हद तक तैयार करो, आपकी शक्ति डेवलप करो ताकि आप में एक हौसला बुलंद हो। ओके, OECD अपने कार्यों का निष्पादन परिषद, कार्यकारी समिति, सचिवालय तथा अनेक सहायक अंगों के माध्यम से करता है। क्या? OECD अपने कार्यों का निष्पादन परिषद, कार्यकारी समिति, सचिवालय तथा अनेक सहायक अंगों के माध्यम से करता है। OECD का प्रधान अंग परिषद है, जिसमें सभी सदस्य देशों के प्रतिनिधि सम्मिलित होते हैं। लेकिन दोस्तों, सभी देशों के प्रतिनिधि सम्मिलित होते हैं, लेकिन देशों के मुखिया इसमें शामिल नहीं होते। कौन शामिल होते हैं? अपने जो प्रतिनिधि देश है उनके जो राजदूत है, एम्बेसडर है, वो शामिल होते हैं। देखो, OECD की मंत्री स्तर पर कम से कम एक और स्थायी प्रतिनिधि के स्तर पर कम से कम दो बैठकें आवश्यक रूप से आयोजित होती है और परिषद संगठन की सामान्य नीति का निर्धारण करती है। स्थायी समिति परिषद द्वारा प्रत्येक वर्ष निर्वाचित चौदह सदस्यों से बनी होती है। आर्थिक सहयोग और विकास संगठन यानी कि organisation of economic cooperation and development ने फेसबुक, एप्पल, गूगल, अमेजॉन और नेटफ्लिक्स जैसे इंटरनेट दिग्गजों पर कर लगाने के नियमों के बदलाव हेतु एक परामर्श पत्र जारी किया है। दोस्तों, यह बात भी हाल ही में करंट अफेयर में रही थी OECD को लेकर। एक बार यहां से फिर से पढ़ लो कि OECD अपने कार्यों का निष्पादन परिषद, कार्यकारी समिति, सचिवालय तथा अनेक सहायक अंगों के माध्यम से करता है। OECD का प्रधान अंग परिषद है, जिसमें सभी सदस्य देशों के प्रतिनिधि सम्मिलित होते हैं और प्रतिनिधि के रूप में कौन शामिल होते हैं? जो सदस्य कंट्री है उनके एम्बेसडर यानी कि राजदूत। OECD की मंत्री स्तर पर कम से कम एक और स्थायी प्रतिनिधि के स्तर पर कम से कम दो बैठकें आवश्यक रूप से आयोजित होती है और परिषद संगठन की सामान्य नीति का निर्धारण करती है। स्थायी समिति परिषद द्वारा प्रत्येक वर्ष निर्वाचित चौदह सदस्यों से बनी होती है। आर्थिक सहयोग और विकास संगठन ने फेसबुक, एप्पल, गूगल, अमेजॉन और नेटफ्लिक्स जैसे इंटरनेट दिग्गजों पर कर लगाने हेतु नियमों में बदलाव हेतु एक परामर्श पत्र जारी किया है। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। एप्पल, गूगल, अमेजॉन और नेटफ्लिक्स जैसे इंटरनेट दिग्गजों पर कर लगाने के नियमों में बदलाव हेतु एक परामर्श पत्र किसने जारी किया है? तो याद रखना, एक परामर्श पत्र जारी किया है OECD ने। सही आंसर है ऑप्शन सी। OECD के इतिहास की बात करें, और दोस्तों शुरू में जो बात मैंने आपको बताई इनमें से कुछ सेंटेंस रिपीट भी हो सकते हैं, लेकिन रिवीजन करना इतना ही आवश्यक है। तो देखो, OECD की शुरुआत 1948 में हुई। Organisation for European Economic Cooperation यानी कि OEEC के रूप में OECD की स्थापना हुई। कब? 1948 में।
यूरोपीय आर्थिक सहयोग संगठन यानी कि OEEC की स्थापना महाद्वीप पर युद्ध के बाद के पुनर्निर्माण के लिए मुख्य रूप से यूएस वित्त पोषित मार्शल योजना को संचालित करने के लिए की गई थी। और OEEC यूरोपीय आर्थिक समुदाय की मदद करने में सहायक था। EEC यूरोपीय मुक्त व्यापार क्षेत्र की स्थापना के लिए यूरोपीय संघ में विकसित हुआ है। 1961 में कहीं पर जिक्र किया गया है 1960 में, तो 1960 में या 1961 में OEEC का नाम बदलकर क्या कर दिया गया, OECD कर दिया गया। और जब संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा एक व्यापक सदस्यता को प्रतिबिंबित करने के लिए इसमें शामिल हुए। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। OECD के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। चलिए दोनों कथन आप ध्यान से पढ़िए और पता लगाइए कि कौन सा कथन सही है। पहला कथन, OECD की शुरुआत 1948 में हुई थी, OEEC के रूप में हुई थी 1948 में, तो पहला कथन सही हो गया। 1961 में OEEC का नाम बदलकर OECD कर दिया गया, तो यह भी कथन सही मान लेना चाहिए क्योंकि कहीं पर जिक्र किया गया है 1960 में तो कहीं पर 1961 में। और यदि आप करेक्शन करना चाहते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में कह सकते हैं कि OEEC का नाम बदलकर OECD कब कर दिया गया। वेरीफाई करने के लिए आप नीचे कमेंट सेक्शन में यह सेंटेंस के बारे में कमेंट जरूर लिखना। यह कथन भी बिल्कुल सही है और हमें यहाँ पूछा गया है इनमें से कौन सा कथन सही है, तो एक और दो दोनों नंबर के सेंटेंस बिल्कुल सही, तो आंसर बन जाता है ऑप्शन सी, वेल डन। चलिए आगे बात करें तो OECD के उद्देश्य क्या है। OECD के उद्देश्यों में आर्थिक विकास और सहयोग को बढ़ावा देना और आर्थिक स्थिरता को बढ़ावा देना है। क्या दोस्तों, OECD का उद्देश्य क्या है? आर्थिक विकास और सहयोग को बढ़ावा देना और आर्थिक स्थिरता को भी बढ़ावा देना। OECD यह भी सुनिश्चित करता है कि विकास और सामाजिक विकास का पर्यावरणीय प्रभाव हमेशा माना जाता है। इसने विश्व व्यापार के विस्तार में भी योगदान दिया है। आगे दोस्तों OECD के कार्य और जिम्मेदारियों की बात करें तो वैश्विक स्तर पर आर्थिक स्थिरता को बढ़ावा देने में OECD एक अभिन्न भूमिका निभाता है। OECD एक मॉडल कर सम्मेलन को प्रकाशित और अपडेट करता है जो देशों के बीच कराधान अधिकारों को आवंटित करने के लिए एक टेम्पलेट के रूप में कार्य करता है। दोस्तों हम OECD के कार्य और जिम्मेदारियों की बात कर रहे हैं तो यह संगठन वैश्विक स्तर पर आर्थिक स्थिरता को बढ़ावा देने में एक अभिन्न भूमिका निभाता है। OECD एक मॉडल कर सम्मेलन को प्रकाशित और अपडेट करता है जो देशों के बीच कराधान अधिकारों को आवंटित करने के लिए एक टेम्पलेट के रूप में कार्य करता है।
OECD दुनिया भर में आर्थिक विकास के लिए दृष्टिकोण पर आर्थिक रिपोर्ट, सांख्यिकीय डेटाबेस, विश्लेषण और पूर्वानुमान प्रकाशित करने के लिए जिम्मेदार है। दोस्तों OECD क्या जिम्मेवारी निभाता है? तो देखो, OECD दुनिया भर में आर्थिक विकास के लिए दृष्टिकोण पर आर्थिक रिपोर्ट, सांख्यिकीय डेटाबेस, विश्लेषण और पूर्वानुमान प्रकाशित करने के लिए जिम्मेदार है। और इस संगठन दुनिया भर में रिश्वत और वित्तीय अपराधों के अन्य रूपों को खत्म करने का भी प्रयास करता है। क्या दोस्तों, OECD दुनिया भर में रिश्वत और वित्तीय अपराधों के अन्य रूपों को खत्म करने का प्रयास करता है। OECD उन राष्ट्रों की एक ब्लैक लिस्ट भी रखता है जिन्हें गैर करदाता माना जाता है और यह जी ट्वेंटी देशों को कर सुधारों को बढ़ावा देने के लिए भी प्रोत्साहित करता है। दोस्तों OECD के कार्य और जिम्मेदारी के बारे में यहां से एक बार फिर से पढ़ लो कि OECD संगठन दुनिया भर में रिश्वत और वित्तीय अपराधों के अन्य रूपों को खत्म करने का प्रयास करता है। OECD उन राष्ट्रों की एक ब्लैक लिस्ट भी रखता है जिन्हें गैर करदाता माना जाता है और यह जी ट्वेंटी देशों को कर सुधारों को बढ़ावा देने के लिए भी प्रोत्साहित करता है। और दोस्तों यहाँ जी ट्वेंटी का जिक्र किया गया है तो जी ट्वेंटी से जुड़ा हुआ वीडियो हमारी चैनल पर अवेलेबल है। इस संगठन से जुड़ा हुआ वीडियो बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने बनाया है, आप जरूर देख लीजिएगा। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। OECD के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, दो, तीन, तीन कथन दिए हैं और कौन सा कथन सही है वो पता लगाना है। चलो पढ़ो। OECD गैर करदाता राष्ट्रों की एक ब्लैक लिस्ट रखता है, यह कथन बिल्कुल सही है। OECD के उद्देश्यों में आर्थिक विकास और सहयोग को बढ़ावा देना है, तो यह भी OECD का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है। और OECD ने विश्व व्यापार के विस्तार में भी योगदान दिया है, तो यह कथन भी बिल्कुल सही है। और हमें पूछा गया है कौन सा कथन सही है, एक, दो और तीन, तीनों कथन बिल्कुल सही, आंसर बन जाता है ऑप्शन डी। आगे OECD के महत्व की बात करें तो OECD अपने सदस्यों को एक मंच प्रदान करता है जिसमें सरकारें अनुभवों को साझा करने और सामान्य समस्याओं के समाधान के लिए मिलकर काम कर सकती है। क्या दोस्तों, OECD अपने सदस्यों को एक मंच प्रदान करता है जिसमें सरकारें अनुभवों को साझा करने और सामान्य समस्याओं के समाधान के लिए मिलकर काम कर सकती है। OECD की संरचना की बात करें तो OECD सदस्य देशों, समितियों और OECD सचिवालय से यह OECD बना है। क्या दोस्तों, OECD में सदस्य देशों, समितियों और OECD सचिवालय शामिल है। और OEEC सचिवालय का नेतृत्व महासचिव द्वारा किया जाता है। और दोस्तों वर्तमान में OECD के महासचिव कौन है, मैंने आपको नाम भी बता दिया, वो ऑस्ट्रेलिया के पूर्व वित्त मंत्री रह चुके हैं। आपको नाम याद रह गया है तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो OECD सचिवालय का नेतृत्व महासचिव द्वारा किया जाता है और यह स्थायी और सहायक समितियों को सहायता प्रदान करता है। यह निदेशालयों में आयोजित किया जाता है। OECD में वर्तमान में 38 सदस्य राष्ट्र है और सदस्य देश प्रत्येक प्रतिनिधि मंडल का प्रतिनिधित्व करते हैं, जिसका नेतृत्व उसके राजदूत करते हैं। क्या दोस्तों, यह OECD में वर्तमान 38 सदस्य राष्ट्र है और सदस्य देश के प्रत्येक प्रतिनिधि मंडल का प्रतिनिधित्व करते हैं, जिसका नेतृत्व उनके राजदूत करते हैं। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। OECD के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और उपर्युक्त में से कौन सा कथन सही नहीं है वो पता लगाना है। चलिए तीनों सेंटेंस को ध्यान से पढ़ते हैं। OECD सचिवालय का नेतृत्व यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली द्वारा किया जाता है। यह कथन गलत हो गया क्योंकि OECD सचिवालय का नेतृत्व महासचिव द्वारा किया जाता है। पहला सेंटेंस गलत। OECD में वर्तमान में 38 सदस्य राष्ट्र है, यह कथन बिल्कुल सही। और OECD का नेतृत्व सदस्य देशों के राष्ट्राध्यक्ष करते हैं, तो यह कथन भी गलत है क्योंकि OECD का नेतृत्व सदस्य देशों के राजदूत करते हैं, राष्ट्राध्यक्ष नहीं। और हमें पूछा गया है कौन सा कथन सही नहीं है, तो एक और तीन नंबर का सेंटेंस सही नहीं है, तो हमारा आंसर बन जाता है ऑप्शन सी। आगे दोस्तों कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन की बात कर ले तो OECD क्या है? आर्थिक सहयोग और विकास संगठन, यानी कि OECD एक अनूठा पैनल है जहां 38 सदस्य देशों की सरकारें एक दूसरे के साथ काम करती है। साथ ही साथ 70 से अधिक गैर सदस्यीय अर्थव्यवस्थाएं आर्थिक विकास, समृद्धि और सतत विकास को बढ़ावा देती है। एक बार फिर से समझ लो कि OECD क्या है। आर्थिक सहयोग और विकास संगठन एक अनूठा पैनल है जहां 38 सदस्य देशों की सरकारें एक दूसरे के साथ काम करती है। साथ ही साथ 70 से अधिक गैर सदस्यीय अर्थव्यवस्थाएं आर्थिक विकास, समृद्धि और सतत विकास को बढ़ावा देती है। OECD की मुख्य भूमिका क्या है? पूरे विश्व में OECD की मुख्य भूमिका क्या है? OECD का मुख्य उद्देश्य वैश्विक अर्थव्यवस्था में सुधार और विश्व व्यापार को बढ़ावा देना है। यह विभिन्न देशों की सरकारों को आम समस्याओं के समाधान की खोजने के लिए एक साथ काम करने का एक आउटलेट प्रदान करता है। क्या दोस्तों, OECD का मुख्य उद्देश्य वैश्विक अर्थव्यवस्था में सुधार और विश्व व्यापार को बढ़ावा देना है। यह विभिन्न देशों की सरकारों को आम समस्याओं के समाधान खोजने के लिए एक साथ काम करने का एक आउटलेट प्रदान करता है।
OECD को कौन फंड प्रदान करता है? तो OECD अपने सदस्य देशों द्वारा वित्त पोषित है। राष्ट्रीय योगदान एक सूत्र पर आधारित है जो प्रत्येक सदस्य की अर्थव्यवस्था के आकार को ध्यान में रखा जाता है। काम के OECD कार्यक्रम में देश आर्थिक रूप से सहायता करने के लिए स्वैच्छिक योगदान दे सकते हैं। दोस्तों, यह OECD जो संगठन है वो किसके द्वारा वित्त पोषित है? एक बार फिर से पढ़ लो कि OECD अपने सदस्य देशों द्वारा वित्त पोषित है। राष्ट्रीय योगदान एक सूत्र पर आधारित है जो प्रत्येक सदस्य की अर्थव्यवस्था के आकार को ध्यान में रखा जाता है। काम के OECD कार्यक्रम में देश आर्थिक रूप से सहायता करने के लिए स्वैच्छिक योगदान दे सकते हैं। और क्या भारत OECD का सदस्य है? तो मैंने आपको बताया कि भारत OECD का सदस्य कंट्री नहीं है। भारत अभी तक OECD का सदस्य नहीं है। ऐसा इसलिए है क्योंकि भारत इस बात को लेकर सतर्क है कि OECD में उसकी सदस्यता दक्षिण अफ्रीका महाद्वीप में स्थित अन्य उभरते देशों को किस तरह का संकेत देगी, इसीलिए अभी भी भारत OECD का सदस्य कंट्री नहीं है। तो OECD औसत क्या है? OECD औसत जिसे कभी-कभी देश के औसत के रूप में भी जाना जाता है। क्या दोस्तों OECD औसत क्या है? OECD औसत जिसे कभी-कभी देश के औसत के रूप में भी जाना जाता है। सभी OECD देशों के डेटा मूल्यों का मतलब है जिसके लिए डेटा उपलब्ध है या अनुमान लगाया जा सकता है। OECD औसत का उपयोग यह देखने के लिए किया जा सकता है कि एक देश किसी विशिष्ट OECD देश के साथ दिए गए संकेतक की तुलना में कैसे करता है। ओके, तो यहाँ वीडियो को खत्म करते हैं। यह वीडियो आपको कैसा लगा? वाकई में अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है तो आपके दोस्तों को फेसबुक, व्हाट्सएप या टेलीग्राम के जरिए इस वीडियो की लिंक शेयर करना मत भूलिएगा। बस छोटी सी उम्मीद के साथ वीडियो खत्म करते हैं। कल मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।